आज जैसे ही मैं बालकनी में पहुंची, मैंने देखा कि मेरी काम वाली वाइपर को जो है socks पहना रही थी। मैंने कहा कि ये socks तो मैंने तुम्हें फेंकने के लिए बोला था और तुम इस वाइपर को क्यों पहना रही हो, आखिर तुम करने क्या वाली हो? तो उसने बताया कि अरे मैम साहब आप रुक जाइए, मैं आज इसकी बहुत ही बढ़िया सी टिप लेकर आई हूँ, अगर आप भी एक बार इसे देख लेंगी तो कभी भी नहीं फेंकेगी। मैंने कहा भला ऐसा भी क्या है जो तुम वाइपर को ये socks पहनाकर करने वाली हो? तो वो बोली कि मुझे बस इन दोनों साइड में ये दोनों socks जो है पहनाने दो, उसके बाद में आपको पता चलेगा कि ये टिप कितनी ज़्यादा यूज़फुल है और आप भी कभी भी इस तरीके से socks को नहीं फेंकेंगी। तो मैंने कहा कि इसके बाद में क्या करना होगा? तो वो बोली कि अरे मैम साहब रुकिए, आप तो बहुत ही ज़्यादा जल्दी में लग रही हैं, बस मुझे एक दो मिनट और दीजिए। तो आखिर मेरी काम वाली ऐसी कौन सी टिप बता रही है जो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, ये तो हमें थोड़ी देर में पता चल ही जाएगा। तब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये मेरा प्यारा सा जो वीडियो है वो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। पिछला thanks जाता है समेस्ता जी को दिल्ली से। और यहाँ पर जो है देखते ही देखते मेरी काम वाली ने टब में इस वाइपर को डाल दिया और इसके ऊपर पानी भी डालना शुरू कर दिया और बोली कि इसको हमें अच्छे से निचोड़ना है और इसके बाद ही इस टिप का हम इस्तेमाल कर पाएंगे। मैंने कहा कि ये socks तो पूरी तरह से गीली हो गई है, अब हम इसका कैसे भला इस्तेमाल कर सकते हैं? तो वो बोली कि चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो बाथरूम की टाइल्स में कितनी ज़्यादा गंदगी लग गई है और हमारा हाथ भी बहुत ही आसानी से नहीं पहुंच पाता है और इसके ऊपर कितने ज़्यादा जाले वगैरह भी लगे रहते हैं जिनको हम आसानी से साफ़ नहीं कर पाते। लेकिन आज मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से ये जाले और ये सारी चीज़ें हम कितनी आसानी से खड़े खड़े ही साफ़ कर सकते हैं। और दूसरी तरफ ये देखिए, ये इस पर भी कितने ज़्यादा जाले लगे हुए हैं और ये कुछ ही मिनटों में या यूँ कहें कि कुछ ही सेकंडों में ये सारे जो गंदगी है, जो जाले हैं वो बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएंगे और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। मैंने कहा हाँ यार, ये तो बहुत ही अच्छी टिप है, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि इस तरीके से वाइपर का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। वो बोली कि इतना ही नहीं, हम पोछा लगाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वो बोलती है कि किसी दिन अगर मैंने छुट्टी कर ली तो इस तरीके से आप वाइपर को socks पहनाकर पोछा भी लगा सकती है। अगर आपसे पोछा नॉर्मली नहीं लगाया जाता तो ये देखिए कितनी आसानी से हमने पोछा भी लगा दिया है और इसमें ढेर सारी गंदगी जो होती है वो इकट्ठी हो जाती है और देखते ही देखते हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। इतना ही नहीं, किचन में भी आप कुछ इसी तरीके से आप ये वाइपर की मदद से पोछा लगा सकती है। और चलिए ये देखो, मैं आपको दिखाती हूँ इसमें कितनी ज़्यादा मिट्टी और गंदगी जम गई है, तो इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसके बाद में इस socks को निकाल लेंगे।
तो मुझे तो ये टिप बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल लगी और इसके बाद में इन socks को निकाल कर सुखा दीजिए और अगली बार जब भी इस तरीके से इस्तेमाल करना हो फिर से वाइपर को socks पहना दीजिए। तो आप लोगों को आज की ये टिप कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं चलती हूँ आज की इस वीडियो में इतना ही। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए।